Hello everyone, welcome back to Nishaa's Cookbook. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हॉट चिली गार्लिक नूडल्स की रेसिपी। नॉर्मल नूडल्स तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन अगर आपको स्पाइसी खाना पसंद है तो आप एक बार ये हॉट चिली गार्लिक नूडल्स ज़रूर ट्राई करें और ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। वैसे कहने के लिए तो ये हॉट चिली गार्लिक नूडल्स की रेसिपी है, लेकिन मैंने इसमें काफ़ी कम स्पाइसेस और काफ़ी कम सॉसेस यूज़ किए हैं। तो चलिए देर न करते हुए बनाना स्टार्ट करते हैं ये मज़ेदार सी recipe hot chilli garlic noodles की, जिसके लिए हम सबसे पहले नूडल्स बॉयल कर लेंगे। जिसके लिए हमें एक पैन में लगभग दो गिलास पानी बॉयल करना है। पानी में जैसे ही एक अच्छा सा बॉयल आ जाएगा, हम उसमें half teaspoon salt add कर देंगे और उसके बाद हम इसमें दो पैकेट नूडल्स के डाल देंगे। जब कभी भी नूडल्स बॉयल करें तो हमेशा पानी पहले से गर्म कर लेना चाहिए। कभी भी नूडल्स के पैकेट को ठंडे पानी में डालकर बॉयल ना करें, यानी कि हमें पानी पहले गर्म कर लेना है, उसके बाद हमें नूडल्स पानी में डालने हैं। और हमें जब भी नूडल्स बनाने हों तो नूडल्स को कभी भी ओवर कुक नहीं करना चाहिए, हमें इसे ऑलमोस्ट 90% तक ही कुक करना चाहिए। नूडल्स अच्छी तरह से बॉयल हो चुके हैं। आइए तो अब हम इन्हें स्ट्रेनर में ट्रांसफ़र कर देते हैं। स्ट्रेनर में डालने के बाद हम इसके ऊपर तुरंत ठंडा पानी पोर कर देंगे, तो जैसे जो रेस्ट कुकिंग है वो वहीं पर स्टॉप हो जाएगी। और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो हमारे नूडल्स बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाते हैं, जो कि खाने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। अब पानी डालने के बाद हम इसमें almost one teaspoon cooking oil डाल देंगे और हम इसे हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, ताकि जो हमने कुकिंग ऑयल नूडल्स में मिलाया है वो अच्छी तरह से नूडल्स पे अप्लाई हो जाए और ये आपस में चिपके नहीं। आइए तो अब नूडल्स बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन मीडियम फ्लेम पर रखा है, जिसमें one tablespoon cooking oil add किया है। कुकिंग ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम उसमें one tablespoon chopped garlic add करेंगे। गार्लिक ऐड करने के बाद हम उसमें वन अनियन स्लाइस किया हुआ ऐड करेंगे और इन दोनों को हम कलर चेंज होने तक सौते करेंगे। जैसे ही अनियन ट्रांसपेरेंट हो जाएगा हम इसमें वन स्मॉल कैप्सिकम स्लाइस किया हुआ ऐड करेंगे और मैंने यहाँ पर एक गाजर वो भी स्लाइस की हुई ऐड की है और कुछ स्प्रिंग अनियंस के वाइट हैं वो भी मैंने ऐड किए हैं इसमें। अब हम इसे लगभग आधे मिनट के लिए सौते करेंगे और ये प्रोसीजर हमें हाई फ्लेम पर ही करना है। अब मैंने इसमें वन कप कैबेज ऐड करेंगे और कैबेज ऑप्शनल है, अगर आप कैबेज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इन सारी वेजिटेबल्स को ऑलमोस्ट हाफ मिनट के लिए सौते कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें हाफ टी स्पून पेपरिका और half teaspoon black pepper powder add करेंगे और हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। इनको एक अच्छा सा क्विक मिक्स देंगे और उसके बाद हम इसमें one tablespoon red chilli sauce और one third tablespoon soya sauce add करेंगे। अगर आपके पास पेपरिका ना हो तो आप रेड चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं और अगर आपके पास वो भी ना हो तो जब हमने इसमें गार्लिक डाली थी आप उसी समय ग्रीन चिली फाइन चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे एक अच्छा सा क्विक मिक्स देंगे और उसके बाद जो हमने पहले से ही बॉयल करके noodles रखे हुए थे वो हम इन वेजिटेबल्स में ऐड कर देंगे और दो लैडल्स की हेल्प से हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो आप इसे फोक और स्पैचुला की हेल्प से भी मिक्स कर सकती हैं। मैंने इस रेसिपी में वाइट विनेगर स्किप किया है, आप अगर चाहें तो आप उसे ऐड कर सकती हैं वन टीस्पून, क्योंकि मैंने इसमें जो रेड चिली सॉस यूज़ की है उसमें एक बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर था विनेगर का, इसीलिए मैंने इसमें एक्स्ट्रा विनेगर ऐड नहीं किया है। फोक और स्पैचुला से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और आप यहाँ पे आप इसकी सीजनिंग भी चेक कर सकती हैं। अगर आपको कुछ भी स्पाइसेस कम ज़्यादा लग रहे हों तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग उसे बैलेंस कर सकती हैं। अब हम सर्व करने से पहले इसके ऊपर स्प्रिंग अनियन के कुछ ग्रीन्स स्प्रिंकल कर देंगे और इसे गर्म ही सर्व करेंगे। हमारे हॉट चिली गार्लिक नूडल्स बनकर तैयार हैं। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरी एक सब्सक्राइबर की बेटी की रिक्वेस्ट पे मैंने ये रेसिपी आपके साथ शेयर की है। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगी और उसके बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको इसका फ्लेवर कैसा लगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं so please do subscribe to my channel and press bell icon to get all notifications of my upcoming videos. और अगर आपने पहले से ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है so thank you so much for being a part of my YouTube family. अगली बार फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.